भाइयों, आज मैं आया हूँ जिला अमरोहा के ग्राम दरियापुर में और डॉक्टर साहब ने बहुत ही नई गन्ना प्रजाति, दो गन्नों की प्रजाति करी है। मेन बात है ये ये इस बात का दावा कर रहे हैं कि जोन सी इन्होंने दो नई गन्ना प्रजाति लगाई हैं, एक भी स्प्रे और बुआई से बाद एक भी कोई कीटनाशक या फंगिसाइड का यूज़ नहीं किया, केवल यूरिया के बेस पर इन्होंने ये गन्ना बुआई करी है, मतलब गन्ना उठा दिया है, इतना बढ़िया गन्ना हो रहा है। तो इनसे सारी जानकारी लेंगे कौन सी प्रजाति है, कब की बुआई है और इन्हें ये गन्ना प्रजाति क्यों अच्छी लग रही है। हाँ भाई, अपना परिचय।
भाई मनोज, गांव दरियापुर।
जी। जी।
और ये नई प्रजाति है, इसका नाम तो हमें पता नहीं, पर अच्छा है।
हाँ। जी। कौन कौन सी गन्ना और कौन सी प्रजाति बता रहे हो?
एक है छियासी ज़ीरो बत्तीस है, जो महाराष्ट्र की है, इसका नाम का नहीं पता।
जो महाराष्ट्र की है, इसका आपको नाम का नहीं पता। तो जैसा आपने ये गन्ना दिखा रहे हैं, एक तो मुझे ऐसा लग रहा है गन्ने के कल्ले बहुत हैं इसमें और गन्ने की मोटाई बहुत है।
जी। कल्ले बहुत, ब्यात बहुत है, मोटाई काफ़ी है।
भाई ये देखिए गन्ने की मोटाई, क्या शानदार मोटाई है। और कहीं कोई की अच्छा रोग भी लगा था शायद, थोड़ा सा ऊपर को दिखाना।
हाँ रोग लगा था, ये लगा था जी,
भाई ये देखो टॉप बोरर लग के अपने आप हट गया, ये देखिए, और ऊपर बिल्कुल निकल गया गन्ना। अगर यही गन्ना अड़तीस का होता तो यहाँ से गर्दन कट जाती इसकी।
तो गर्दन कट गई होती यहाँ से जी।
चलो एक जानकारी दो, कब की बुआई है ये?
ये अप्रैल की जी।
अप्रैल की बुआई है। तो आपको इसका जमाव कैसा लगा?
जमाव बहुत अच्छा है, बेहतरीन जमाव है, बहुत बढ़िया बेहतरीन।
बढ़िया जमाव है। अच्छा कल्ले बहुत ज़्यादा है इसमें, जैसे कल्ले ज़्यादा हैं तो गन्ने की मोटाई पे फर्क नहीं पड़ा है, नहीं?
कल्ले ज़्यादा है, मोटाई पे फर्क नहीं पड़ा नहीं,
अन्य कल्ले ज़्यादा हो जाते हैं तो मोटाई कम हो जाती है। तो ये वैरायटी आपने जैसे पहली बार लगाई इस बार, नाम का तो आपको नहीं पता, तो आपको कैसी लग रही है ये?
बढ़िया वैरायटी लग रही है, वजन भी काफ़ी था।
वजन कैसा था? वजन अच्छा है और अंगोला भी काफ़ी अच्छा लग रहा।
हाँ जी, अंगोला भी काफ़ी अच्छा है।
तो आप ये बताइए, आपने बुआई पर क्या दिया?
बुआई पे इसे रिजेंट वगैरह लगाया था,
रिजेंट, और उससे बाद कोई कीटनाशक?
उससे बाद कोई कीटनाशक नहीं लगा, बिल्कुल यूरिया के बेस पर पाला,
सही बताओ बिल्कुल। यूरिया के बेस पे यूरिया क्या बार लगा दिया?
इसे दो बार लगाया था।
अच्छा, ज़मीन कैसी है आपकी?
ज़मीन देख लो आप, अच्छी ज़मीन है, हम्म, अच्छी ज़मीन है
हाँ, बड़ सही ज़मीन है। हाँ, ये नहीं है कि रेतीली है, अच्छी ज़मीन है। तो जैसे बात को कीटनाशक और इतनी स्प्रे करते हैं किसान भाई, तो इसमें कोई ज़रूरत तो नहीं पड़ रही?
जी। नहीं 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 नहीं
बिल्कुल भी नहीं। यारो ये बात तो आप सही नहीं बता रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ रही, देख लो।
देखो किसान भाइयों, गन्ना तो इनका बढ़िया है। अच्छा, ट्रंच विधि से है क्या आपका?
हाँ ट्रेंच भी दिए पाँच फीट, वो छियासी जीरो बत्तीस है, नहीं उसमें भी कोई रोग नहीं, यही सिस्टम करा,
अच्छा, जोन सा दूसरा गन्ना बता रहे हो आप, उसमें भी कोई रोग नहीं है? उसमें भी यही सिस्टम करा आपने? अच्छा, कोई कीटनाशक दिया ही नहीं आपने बुआई से बाद?
नहीं कोई कीटनाशक नहीं दिया,
अब कमेंट आने चालू हो जाएंगे कि इन्होंने तो ऐसा झूठ बोलना है ये
नहीं नहीं कोई नहीं, हम तो कमेंट वाले तो कमेंट करेंगे ही
ना, ये तो है खैर, लेकिन फिर भी किसान भाइयों को ऐसा लगता है अभी बिना दवाई के गन्ना नहीं होने का।
नहीं। यूरिया के बेस पर पाला है
तो तो ये प्रजाति की वो है कैसे है, जैसे नई वैरायटी मतलब कि ये है बात कहने की आपकी, अगर किसान भाई नई प्रजाति पर जाएँगे और अच्छा प्रजाति का चुनाव करेंगे तो दवाइयों का कोई कम इस्तेमाल।
ये प्रजाति की है, हाँ दवाइयों का कम इस्तेमाल करना पड़ता कम इस्तेमाल करना।
यूरिया ओ एन पी के कितना देते हो आप बुआई पे?
एम पी के वही लगाते हैं पाँच दस किलो।
पाँच दस किलो प्रति बीघा।
हाँ।
उससे बाद एन पी के भी नहीं दिया आपने?
नहीं, जो दिया जड़ पे दिया, उससे बात कुछ नहीं है।
और कैल्शियम वगैरह नहीं डाला?
कैल्शियम भी नहीं डाला। ना ना फटेरा डाली, कोई नहीं।
आपका कहने का मतलब यो है बिल्कुल ज़ीरो बजट खेती करी है आपने।
ज़ीरो बजट खेती करिए ये।
ये इन दोनों में आपने ये करके देखा है कि नई प्रजातियाँ कैसी होंगी, इसी बेस पर आपने दवाई नहीं दी।
कैसी हो? इसी बेस पर आगे लागत लगाएँगे नहीं।
अच्छा हाइट आपके गन्ने ने इतनी ज़्यादा नहीं ली है नहीं?
हाइट ज़्यादा नहीं ली, जो लागत नहीं लगी तो हाइट ज़्यादा नहीं ली।
हाँ तो दूसरा गन्ना और दिखाइए।
चलो,
ये कौन सी प्रजाति है?
ये छियासी ज़ीरो बत्तीस।
तो जैसे छियासी ज़ीरो बत्तीस को भी आपने यही लागत दी है।
सेम यही लागत दी है।
अच्छा ये सुनते हैं कि छियासी ज़ीरो बत्तीस बहुत बढ़िया वैरायटी है, तो इसकी गन्ने की मोटाई कैसे कर ली आपने?
बहुत तगड़ी वैरायटी है। ये तो मोटाई देखो, ट्रेंच में ही मोटाई हुई है, जो भी हुई है।
देख लो भाई, और रंग कैसा है, कलर, और इसकी गन्ने की मोटाई काफ़ी शानदार है और गन्ने की इसकी हाइट भी काफ़ी है। तो एक प्रजाति कहाँ से लाए थे आप?
महाराष्ट्र।
क्या एवरेज है इसका वहाँ पर?
एवरेज तो इसका काफ़ी है वहाँ।
अच्छा, ये सुनते हैं कि छियासी ज़ीरो बत्तीस अड़तीस से भी टॉप वैरायटी है, नंबर वन पैदावार है इंडिया की।
अड़तीस से भी टॉप वैरायटी। हाँ जी।
तो आपको जैसे आपने ये अपने खेत में करके देखा तो ये भी ट्रायल के बेस पर बुआई करी थी, तो इसमें भी कोई दवाई नहीं दी आपने, केवल बुआई के टाइम,
ये ट्रायल के बेस। नहीं नहीं। बस बुआई के टाइम। जो लगा बुआई पे लगा।
केवल बुआई पर। तो जैसे आपने ये दोनों गन्ना प्रजाति बुआई करी तो इन दोनों प्रजाति में जीरो दो सौ अड़तीस से ऊपर जाने की क्षमता है या नहीं?
बिल्कुल है।
आपने तो कह दी बिल्कुल है, लेकिन आपका गन्ना ये मोटा तो है लेकिन उसके बराबर लंबाई तो नहीं है।
हाँ। जब एक बात बताओ, लागत लगाएँगे।
हाँ हाँ
जैसा सबने लागत लगाई है, जितनी अड़तीस में लागत लगा रहे हैं, अड़तीस की बरोबर लागत लगाएँ तो ये थमेगा नहीं।
हाँ हाँ अच्छा
ये बाँध के दो दो जगह बाँध के रोकना पड़ेगा।
अच्छा, जैसे आपने ये बुआई करा था तो जमाव कैसा है इसका?
जमाव भी बढ़िया था, काफ़ी अच्छा जमाव आया था।
ट्रिलिंग मुझे लगा इसमें कुछ कम है, है?
हाँ ड्रिलिंग कम है।
कम है इसमें, लेकिन गन्ना मोटा बहुत है भाई।
हाँ ड्रिलिंग कम मोटा बहुत है, काफ़ी मोटा है।
मोटे के बेस पे किसान भाई इसे बिल्कुल ये कहेंगे कि बहुत शानदार गन्ना है, मोटाई इसकी काफ़ी है। अच्छा, वजन कैसा लगा आपको इसमें जब आपने बुआई करी थी?
वज़न भी अच्छा है। अड़तीस से अच्छा वज़न है। जब गन्ना मोटा है तो वज़न तो ज़्यादा देगा ही।
वजन ज़्यादा है? हाँ, जैसे किसान भाई ये कहते हैं कि मील लेगा या नहीं लेगा, तो आपको क्या लग रहा है कि मील वालों ने देखा ये गन्ना?
मील वाले भी इसे मांग रहे हैं और रसगोल्लू वाले तो पीछे पड़े हुए हैं हाथ धो
अच्छा, बिल्कुल ले जाएंगे,
ले जाएँगे रसगोल्लू वाले ना छोड़ने के लिए।
मील वाले भी कह रहे हैं।
मील वाले भी कह रहे हैं।
चलो एक जानकारी और दो, अगर कोई किसान भाई ये सोचे कि हमें नॉर्मल लागत में अच्छा गन्ना करना है तो उन किसान भाइयों के लिए क्या कहना चाहोगे आप?
बहुत बढ़िया है, ले जाएँ और बोएँ,
अच्छा अच्छा, किसी किसान भाई को और जो आप देना चाहें तो दे दोगे दोनों वैरायटी?
दे देंगे। दोनों वैरायटी दे देंगे।
देखो भाइयों, पहली बात तो बिल्कुल भी इनकी लागत जीरो है, गन्ना मोटा बहुत है, कल्ले बहुत अच्छे हैं, लेकिन लंबाई नहीं ली इनके गन्ने ने, क्योंकि इनकी लागत बिल्कुल सामान्य से भी कम है। अगर कोई किसान भाई इनके खेत पर आकर देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आकर विजिट करे और इनसे संपर्क करे। फ़ोन नंबर इनका वीडियो में मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और ये अब बताएंगे फ़ोन नंबर। हाँ, फ़ोन नंबर।
सत्तर सत्रह अठारह पचपन ज़ीरो तीन।
अच्छा कोई किसान भाई अगर इनसे संपर्क करना चाहें तो दोनों बीजों की एक तो ये बताएँगे कि इसकी क्या खासियत है, इन्होंने क्या लागत दी है और सही रेटों में ये आपको उपलब्ध करवाएँगे गन्ना। हाँ जी, सही रेटों में उपलब्ध करवाओगे?
बिल्कुल सही रेट में।
सही रेटों में बिल्कुल आपको ये गन्ना उपलब्ध होगा। आप इनसे संपर्क कर सकते हैं और कोई भी जानकारी चाहिए अदर तो मेरे नंबर भी आप फ़ोन पर है, आप वहाँ से जानकारी ले सकते हैं मुझसे भी और इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। धन्यवाद, नमस्कार।